आज बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ हुई हमारे साथ। सुबह सुबह उठ के हम मंदिर गए थे, पूरा परिवार मंदिर गया और मंदिर में मैंने एक मशीन देखी। मैंने पहली बार वो मशीन देखी थी, मेरे परिवार वालों ने शायद देख रखी थी, लेकिन उस मशीन का सिग्निफिकेंस मुझे उसको देख के लगा कि ये बहुत अलग चीज़ है। आप पहले मशीन देखो करती क्या है। एक वीडियो बनाया था मैंने, आप ये वीडियो देखो, फिर मैं बताऊंगा इस मशीन से सवाल क्या हुए। तो ये थी वो मशीन। ये मशीन देख के हमारे परिवार वालों ने एक एक सवाल हुआ कि आ, ये मशीन तो तीन लोगों का काम कर रही है, एक जो मंदिर में ढोल बजाता है, एक जो घंटी बजाते हैं और एक जो घंटा बजाता है। तीनों रोल एक छोटी सी मशीन कर रही है। तो मैंने कहा ये तो एक्सपेक्टेड है, धीरे धीरे ऐसा होगा दुनिया में, अचंभे की बात नहीं है। तब मेरी नीस है प्रियंका, जो लॉयर बन गई है, तो उसने पूछा कि फिर लॉयर्स का क्या होगा, हमारा जॉब भी ऐसा हो जाएगा क्या? फिर किसी ने मुझसे पूछा कि डॉक्टर्स का क्या होगा। ऐसे ही हम बात कर रहे थे। तो ये बात मैंने फिर सोची कि इसके बारे में क्या कर सकते हैं, क्या सोच सकते हैं, इसका क्या जवाब है कि इस चीज़ की मशीन बनी है, किसी का जॉब रहेगा नहीं रहेगा, ये सारी चीज़ें। तो मैंने सोचा, काफ़ी इस पर ध्यान दिया, तो सोचा कि इसका एक फ्रेमवर्क बन सकता है, because मैंने इसके बारे में कहीं पढ़ा भी था। तो बहुत सिंपल फ्रेमवर्क सोचा कि आप इमेजिन करो दो तरह के काम होते हैं, बहुत सिंपल। एक जो हम हाथ या पाँव से करते हैं, उसको हम लोग कहते हैं मैनुअल काम। दूसरा काम होता है जो हम दिमाग से करते हैं, सिर्फ दिमाग यूज होता है, उसको आप कह लो ब्रेन से या कॉग्निटिव काम। दो तरह के काम हो गए। तो ये हो गया आपका मैनुअल, ये हो गया ब्रेन। अब आप इन्हीं दोनों चीज़ों को एक और ढंग से देखो कि ये जो काम है ये एक जैसा ही काम हम बार बार कर रहे हैं, यानी कि रिपीटेटिव है, रूटीन है, या हमेशा यही काम है लेकिन नए ढंग से कर रहे हैं, यानी रूटीन नहीं है, नॉन रिपीटेटिव है। ठीक है, तो फिर दो और नई चीज़ें हो गई, रिपीटेटिव, नॉन रिपीटेटिव। अब ये ढोलक वाला जो काम है ये कैसा काम है? ये मैनुअल काम है, वही ढोलक बजाना है और बार बार वही बजाना है, तो मैनुअल काम है और रिपीटेटिव काम है। इस तरह के काम सौ दो सौ सालों से ऑटोमेट होते आए हैं मशीनों से। आप इमेजिन करो कि पहले एक बंदा था, बोरी उठाता था, ट्रक पे डालता था, बोरी उठा रहा था, ट्रक पे डालता था, या डब्बे उठा के वेयर हाउस की अलमारी में रखता था। आज उसकी जगह क्या हो गया है, एक फोकलिफ्ट आ गई है। अगर एक इंसान एक दिन में सिर्फ दस बोरियां बीस बोरियां उठा पाता था, मशीनें हज़ारों बोरियां उठा सकती हैं। उसी तरह जो आप मैंने ये ड्रम देखा, it's an it's a human ingenuity. तीन लोगों का काम वो ड्रम कर रहा है, आपको जैसी बीट चाहिए वो बना रहा है। तो ये काम तो हमेशा ऑटोमेट होते आए हैं, ऑटोमेट होते रहेंगे।
अब दूसरे तरह का जो काम होता है वो है ब्रेन यूज करना और रिपीटेटिव होना। ये वो काम है जो मुझे लगता है over the next ten, fifteen, twenty years पक्का ऑटोमेट होंगे। जैसे आपने कई सारी चीज़ें देखी होंगी, काफ़ी अकाउंटेंट्स के काम ऑटोमेट हो गए हैं, अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर आ गए हैं, बैंक में आपको कम एम्प्लॉयज़ दिखते हैं, बैंक के टेलर्स कम हो गए हैं। तो अगर इस तरह के जो काम हैं ये मुझे लग रहा है अगले पंद्रह से बीस साल में मोस्ट एट रिस्क हैं, ये ऑटोमेट होते रहेंगे। इसीलिए मैंने मैनुअल, और अगर आप ये फ्रेमवर्क देखोगे तो ये मैनुअल और रिपीटेटिव काम है, इसको मैंने लाल रंग दिया है। ये सबसे एट रिस्क हैं ऑटोमेट होने में, ये नौकरियां जाएंगी ही। ये जो नीला रंग है, the blue colour, this will get automated slowly over the next twenty years. Software, computers, machine learning, artificial intelligence will replace these jobs. There is no walking away. अब मजा आता है ऊपर के दो बॉक्सेस का क्या होगा, जो मैनुअल काम है लेकिन नॉन रिपीटेटिव है। ये वो काम है जैसे डांसर्स, नए स्टेप्स बनाने हैं, आप डांस सिखा रहे हो, physiotherapist, yoga instructor, nurses and so on. ऐसे बहुत सारे काम हैं जो मुझे नहीं लगता है अगले चालीस, पचास, सौ साल तक रिप्लेस होंगे। क्यों? कि वो यूनिक हैं, वो रिपीटेटिव नहीं है, आप उसमें मशीन नहीं डाल सकते, उसमें आपको एक इंसान की ही ज़रूरत पड़ेगी। तो अगर आप में ऐसी स्किल सेट है, इसको आप कंजर्व करें, इसको और आप खिलाएं, इसमें और मेहनत करें, ये ज़रूर रहेगी। फाइनल, जहां मैंने हरा रंग डाल रखा है, आप बॉक्सेस देखेंगे, वो है ब्रेन यूज करना, नॉन रिपीटेटिव। ये होते हैं वो लोग जो दुनिया को आगे ले जाते हैं, दुनिया बदलते हैं। ये होते हैं entrepreneur, startup founder, surgeons, scientist, lawyer जो कोर्ट में केस लड़ते हैं, सीईओज, मार्केटिंग, क्रिएटिव लोग। ये लोग सिर्फ दिमाग से काम करते हैं। ये काम वो हैं जो कभी भी रिप्लेस नहीं होंगे, इनकी ज़रूरत हमेशा रहेगी। ये बहुत कम लोग होते हैं लेकिन इनकी ज़रूरत रहेगी, ये रिप्लेस नहीं होंगे। चाहे ये जॉब कर रहे हैं या कंपनियां शुरू कर रहे हैं, इनकी ज़रूरत हमेशा होगी, because यही लोग हैं जो दुनिया बदलते हैं। These are the kind of people who change the world. So ये जो चार जो क्वाड्रेंट बन गए हैं, लाल manual repetitive at risk, blue manual sorry brain use करना but repetitive will get automated. Top two are where you will see a lot of differentiation, बहुत यूनिकनेस है, और ऐसे काम, ऐसी नौकरियां, ऐसे जॉब्स हमेशा रहेंगे। वो एक छोटी सी मशीन ने हम लोगों को सोचने पे मजबूर कर दिया कि हम जो आज कर रहे हैं वो फ्यूचर में काम आएगा कि नहीं, नौकरियां रहेंगी कि नहीं, हमारी ज़रूरत है कि नहीं। ये वैसे आज के जनरेशन को बहुत सोचना चाहिए कि आप कहाँ हो, आप क्या कर रहे हो, आपकी क्या स्किल सेट है, और कोशिश हमेशा करना है कि अगर आप नीचे वाले क्वाड्रेंट्स में हो, आप किस तरह ऊपर जा सको, किस तरह अपने आप को बेहतर कर सको, किस तरह अपने आप को इंप्रूव कर सको। Because the future is always gonna be uncertain. कोशिश करो कि आप यूनिक हो, कोशिश करो कि आप ऊपर जा सको। I hope this helps.